प्रतीक ने छोड़ा है एक emotional note जी हाँ दोस्तों आपको बता दें कि प्रतीक Big Boss OTT के घर में थे तो उनको नहीं पता था कि सिधार्थ का निधन हुआ है लेकिन अब जब उनको पता चला है तो वो भी काफी परिशान हो गए है उन्होंने सिधार्थ शुकला की एक फोटो डाल जी है सोशल मेडिया पे और वहां पे कैप्शन के जरीयों ने यह भी बताया है कि वो सिधार्थ को आइडियलाइज करते थे जी हां वो सिधार्थ की तरह Big Boss में गेम खेलना चाहते थे और वो कहीं न कहीं सिधार्थ के जैसे बनना चाहते थे प्रतीक सहजपाल कहते हैं कि स ख़बर लोगों को चौका के रख दी है जिसका भरोसा लोगों के लिए कर पाना असान नहीं था क्योंकि प्रतीक सहजपाल Big Boss के घर में थे तो हुंटो इस बात का पता नहीं चला लेकिन पता चलने के बाद वो भी इस बात पे भरोसा नहीं कर पाए दोस्तों प्रतीक आप वो बपादें की Big Boss 15 के पहले Confirm Contestant बन चुके हैं एटोटेन्मेंट दुनिया की हर ख़बर को पाने के लिए जुड़े रहे हमारे चानल के साथ